Hello, welcome to Suhana kitchen channel. अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए ले चलते हैं कुछ कुरकुरा चीज़ बनाने। तो आज हम बना रहे हैं मिक्स दाल और चावल के कुरकुरे वड़े। तो चावल के कुरकुरे बनाने के लिए एक बाउल में आपको चना दाल लेनी है और इसे धोना नहीं है, सिर्फ इसे साफ कपड़ों से पोंछ लेना है। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम एक और बाउल में मूंग की दाल लेंगे। आप इसे छिलके वाली भी ले सकते हैं और धुली भी ले सकते हैं। हमारे पास छिलके वाली थी तो हम इसे उस तरीके से ले रहे हैं। फिर अब हम इसे क्या करेंगे, इसे भी हम धोएंगे नहीं। फिर हम तीन से चार टीस्पून उड़द दाल लेंगे और इसे भी साफ कपड़े से अच्छे तरीके से पोंछ लेना है। पोंछने के बाद अब हम बड़ा बाउल में एक बाउल हम राइस ले रहे हैं। हमारे पास ब्रोकन राइस है, आप चावल का भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने चारों चीजों को अरेंज कर लिया है। अब हम इसे क्या करेंगे, हम इसमें बड़े जार में चावल को और चने की दाल को ऐड करेंगे। आपके पास बड़ा जार है तो आप चारों को एक साथ मिक्स करके इसका पाउडर फॉर्म कर सकते हैं, पर हम क्या करेंगे, हम दो चीज़ों को एक साथ मिक्स करके इसके पाउडर को बनाएंगे ताकि ये अच्छे तरीके से ये पाउडर क्या हो, बने। और देखिए इस तरीके से हम एक हमने बेसन लिया है, उस बेसन में हमें हमारे पाउडर को रख दिया और इसे हम टच करके देख रहे हैं कि ये ज़्यादा पतला या बारीक तो नहीं हुआ है, क्योंकि हमें इसे थोड़ा दरदरा ही पीसना है। तो इस तरीके से अब हम इसमें क्या ऐड करेंगे, अगर आपके पास कर्ड है तो आप कर्ड ऐड कर सकते हैं, पर इसमें हमने बटर मिल्क ऐड किया है, मतलब छाछ। छाछ के साथ हमको इस बैटर को क्या करना है, प्रिपेयर करना है। हम इसमें पानी का यूज नहीं करेंगे, पर बहुत सारे लोगों के पास अगर दही है तो आप दही के साथ इस बैटर को क्या कर सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं। और तब भी आपका ये बैटर प्रिपेयर नहीं हो रहा है तो आप लिटिल बिट, मतलब थोड़े से पानी को इसमें ऐड कर सकते हैं। पर हम थोड़े-थोड़े करके इसमें बटर मिल्क मतलब छाछ को डालेंगे और धीरे-धीरे हाथों से इसका जो प्रिपरेशन है उसको प्रिपेयर करेंगे। तो देखिए हमें थोड़े और मटे की ज़रूरत थी तो हमने इसे डालकर फिर से इसका बैटर प्रिपेयर किया। तो हल्के हाथों से आपको इसे क्या करना है, मिक्स करना है। तो देखिए हम किस तरीके से इस बैटर को मिक्स कर रहे हैं और इस तरीके से हमें डो को प्रिपेयर कर लेना। अब ये हमारा डो बिल्कुल अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो गया है। अब हमने इसमें half cup of butter milk add किया और ऐड करने के बाद फिर से हम इस डो को क्या करेंगे, प्रिपेयर करेंगे, क्योंकि हमें इसे चपाती जैसे डो नहीं प्रिपेयर करना है, क्योंकि हम क्या बनाने जा रहे हैं, हम वड़े बनाने जा रहे हैं। हल्के हाथों से अच्छे तरीके से इस डो को प्रिपेयर करेंगे। तो देखिए हमारा बैटर झटपट तैयार हो गया और इसे अब हमें क्या कर देना है, कवर कर देना है at least ten to twenty minutes. इस तरीके से प्रिपेयर हो गया है। तो देखिए किस तरीके से इसका कलर और टेक्सचर दोनों ही बदल गया है। अगर आप इसे थोड़ी देर के लिए सेटल डाउन होने देंगे तो ये जो मसाले हैं वो बटर मिल्क में अच्छे तरीके से सोक हो जाएंगे और आपको पता ही नहीं चलेगा ये कितने अच्छे तरीके से सॉफ्ट और अच्छी तरीके से फॉर्म हो गए।
अब हम इसमें चलेंगे कुछ अच्छे अच्छे, कुछ चटपटे और कुछ अतरंगी मसाले डालने। तो इसमें हम एक स्मॉल बाउल ऑफ धनिया पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून हम हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक टीस्पून हम जीरा पाउडर ऐड करेंगे, तो एक चम्मच गोल मिर्च का पाउडर इसमें ऐड करेंगे। अब धीरे धीरे अब हम इसमें और इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो हमने टू ग्रीन चिली ले ली है और उसको फाइन चॉप कर लिया है, तो इसे भी ऐड कर देंगे। अब इसमें हम क्या ऐड करेंगे अच्छे तरीके से टेस्ट के लिए, हम इसमें करी पत्ता को भी हमने चॉप फाइन कट कर लिया है, उसे भी ऐड कर देंगे। आप two to three curry curry leaves ले सकते हैं। अब इसमें हमने वन ऑनियन लिया है और उसे हमने फाइन चॉप कर लिया है और उसे भी ऐड करेंगे। अब हम वन बाउल ऑफ कोरिएंडर लिया, मतलब धनिया। धनिया तो ऐड करना बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना स्वाद कहाँ से आएगा। अब इसमें हमने वन पिंच या बोल सकते हैं एक इंच का अदरक लिया और उसे बारीक छोटा छोटा कट कर लिया। अब हमने जब देखा तो हमारे पास एक मैगी मसाला रखा था, तो हमने सोचा इसे क्यों वेस्ट करें, इसे भी हमने कट करके अपने ये वड़े में ऐड कर दिया है क्योंकि इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आएगा। तो अब हम चलेंगे इसमें one to two teaspoon oil add करने, क्योंकि इसका टेक्सचर और ये जो मसाले हमने ऐड किए वो अच्छे तरीके से मिक्स होने के लिए। अब हम इसमें एक चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं अगर आप तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं तो। अब इसमें हमने pinch of baking soda add किया है, आप इसे हाफ टी स्पून भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि इससे जो वड़े हैं वो थोड़ा पफीनेस होगा, उसमें थोड़े स्पंजी तरीके से बनेंगे। अब अब इसे हम पूरे बैटर को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए किस तरीके से मिक्स कर लिया, क्योंकि सारे मसाले इस बैटर में मिक्स होना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी तो वड़ों का जो असली स्वाद है वो निखर कर आएगा। तो देखिए हमने अपने बैटर को प्रिपेयर कर लिया है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर नमक नहीं डालेंगे तो स्वाद कहाँ से आएगा। तो इसमें हमने हमारे टेस्ट के अनुसार वन टीस्पून सॉल्ट ऐड किया है। आप अपने तरीके से कम और ज्यादा दोनों ही कर सकते हैं। तो देखिए फिर से हमने नमक डाला और हमने अच्छे तरीके से इसको क्या कर लिया है, मिक्स कर लिया। अब हम इसे अब क्या करेंगे, अब तो बैटर बन चुका है, अब हम इसे करेंगे फ्राई। तो हमने एक यूटेंसिल लिया है, आप तवा ले सकते हैं, कढ़ाई ले सकते हैं, उसमें तेल को गरम कर लीजिए। याद रखिए तेल ज़्यादा गरम ना हो और ना ज़्यादा ठंडा हो, मीडियम स्टीम में आपको क्या करना है, वड़े को पकाना है। एक एक करके एक गोल शेप का डो प्रिपेयर या सर्कल बनाइए और उस तेल में उसे ऐड कर दे जाइए। देखिए किस तरीके से हमने हल्के हाथों से आप देख सकते हैं कि इसमें कितने अच्छे तरीके से दिख रहा है कि जो हमारा डो है, ठीक है, वो कितना सॉफ्ट है। आप देखिए कितने सॉफ्ट तरीके से हमें कोई शेप देने की जरूरत नहीं पड़ रही, अपने आप हल्का सा थंब को प्रेशर कर रहे हैं और वो अपने आप शेप में कन्वर्ट होते जा रहे हैं। तो इस तरीके से तेल में एक एक करके इसे ऐड करना है। अगर ज्यादा गर्म तेल होगा तो याद रखिए सिर्फ ऊपर की लेयर पकेगी, अंदर का जो डो है वो कच्चा ही रह जाएगा। अब आपको आपको हेल्प करनी, आपको हेल्प करते करते या बोल सकते हैं एक चम्मच की हेल्प से आपको धीरे धीरे इसे क्या करना है, टर्न आउट करना है, मतलब पलट के देखना है कि आपके जो वड़े हैं वो नीचे से पक रहे हैं कि नहीं पक रहे हैं। तो देखिए किस तरीके से इनका जो कलर है वो चेंज हो गया और ये गोल्डन कलर के बिल्कुल रेडी हो गए। तो अब हम एक स्मॉल प्लेट लेंगे और उसमें तेल को छानते हुए अपने वड़ों को प्लेट में निकालेंगे। आप टिश्यू पेपर का अगर इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा, टिश्यू नैपकिन ले लीजिए या टिश्यू पेपर लीजिए, जो एक्सेसिव तेल है, जो एक्स्ट्रा तेल है वो उसमें सोख जाएगा और जब आप सर्व करेंगे तो अच्छे लगेंगे। तो देखिए बिल्कुल मार्केट की तरह कुरकुरे और टेस्टी वड़े तैयार हैं। आप इसे सॉस के साथ खाइए, पर हमें नारियल की चटनी के साथ पसंद है तो हमने इसे इस तरीके से सर्व किया है। तो जल्दी जाइए और अपने किचन में दौड़िए और जल्दी जल्दी झटपट Suhana Kitchen की रेसिपी देखिए और जल्दी से बनाइए। लाइक सब्सक्राइब ना करना भूलिए, वरना कल जब आएगा तो आप मिस कर जाएंगे और सोचेंगे ओ शिट आज तो वीडियो आया ही नहीं। तो ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए, ऐसे कुरकुरे वड़ों को खाने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए और टेस्टी वड़ों का आनंद लीजिए और कहते रहिए पड़ोसियों के साथ कि ये रेसिपी मैंने सुहाना चैनल से सीखा है। Thank you.